दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं, यानी कि एनजीओ बनाते हैं, जी हाँ, यहाँ पर जैसे कि आप ट्रस्ट बनाते हैं, सोसाइटी बनाते हैं, उसी तरह आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं तो वह भी एक तरह का एनजीओ ही है। और यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि सेक्शन एट कंपनी रजिस्टर कराने के आखिर क्या फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूँ तो फिर आप लोगों को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं तो जैसे प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर होता है, उसमें वहाँ पर आपको दो डायरेक्टर होना चाहिए। ठीक उसी तरह सेक्शन एट कंपनी में भी दो डायरेक्टर मिनिमम होना चाहिए। उसके बाद आप और लोगों को जोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मिनिमम दो लोग का होना ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पर अगर आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं तो आपको स्टाम्प ड्यूटी नहीं देना पड़ता है। यहाँ पर जो भी सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं, गवर्नमेंट उन्हें बढ़ावा देता है, उनका मनोबल बढ़ाता है। तो यहाँ पर अगर आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं तो आपको स्टाम्प ड्यूटी भी नहीं पे करना पड़ता है। और यहाँ पर मिनिमम जो कैपिटल की ज़रूरत होती है, जैसे कि आप प्राइवेट लिमिटेड बनाते हैं तो आपको उतना कैपिटल बैंक में जमा करना होता है, लेकिन सेक्शन एट कंपनी में ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर कोई मिनिमम कैपिटल का रिक्वायरमेंट नहीं है। आप बिना कैपिटल के भी सेक्शन एट कंपनी की शुरुआत कर सकते हैं, आप समाज के लिए कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेक्शन एट कंपनी बनाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह मिलता है कि आपको स्टाम्प ड्यूटी नहीं देना पड़ता है। यहाँ पर दो लोग मिलकर शुरुआत करते हैं, कोई मिनिमम कैपिटल का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। और अगर आप दूसरे तरह का एनजीओ बनवाते हैं, आप ट्रस्ट बनाते हैं, सोसाइटी बनाते हैं, तो आपको अपने रजिस्ट्रार से मिलना होता है, आपको फिजिकली वहाँ पर रहना होगा, जो भी विटनेस होंगे उसे भी वहाँ रहना होगा। यहाँ पर जो प्रोसेस होता है थोड़ा टिपिकल हो जाता है। लेकिन अगर आप सेक्शन एट कंपनी बनाते हैं तो आपको कहीं नहीं जाना होता है। अगर आप किसी भी एडवोकेट के पास जाते हैं, किसी भी सीए यानी चार्टेड अकाउंटेंट के पास जाते हैं, तो आपका सेक्शन एट कंपनी बनाकर तैयार कर देते हैं। तो सवाल उठता है कि इसमें डॉक्यूमेंट क्या क्या लगता है। मैं आपको यहाँ बता दूँ, यहाँ पर जितने भी डायरेक्टर होंगे सभी का केवाईसी डॉक्यूमेंट यानी कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और यहाँ पर दो महीने का करंट बैंक स्टेटमेंट उन्हें देना होगा। और आपका जहाँ भी एनजीओ का ऑफिस होगा उस ऑनर से बिजली बिल लेना होगा और उनसे एनओसी लेना होगा, यानी उन्हें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। तो उसके बाद आपका जो यहाँ पर सेक्शन एट कंपनी है यानी कि एनजीओ है, वह वन वीक के अंदर बनकर जनरली तैयार हो जाता है। और यहाँ पर आपका नाम का प्रोटेक्शन आपको मिलता है। जी हाँ, सेक्शन एट कंपनी बनाने में सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि जो भी नाम आपको मिलेगा वह नाम आपका प्रोटेक्ट हो जाएगा। अगर आप ट्रस्ट बनाते हैं, सोसाइटी बनाते हैं, उसमें प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर अगर आपका एनजीओ एमसीए यानी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के अंडर रजिस्टर होता है तो यहाँ पर नाम का प्रोटेक्शन मिल जाता है।
और यहाँ पर आपको टैक्स में एग्जम्पशन भी मिलेगा। अगर आप टू एल ए टी जी का रजिस्ट्रेशन ले लेंगे तो यहाँ पर कोई भी अगर आपके एनजीओ में डोनेट करता है तो वह इनकम टैक्स में 50 परसेंट या फिर हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट भी टैक्स में एग्जम्पशन ले सकता है। मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा कि किन डोनेशन में यहाँ पर 50 परसेंट एग्जेम्पशन मिलता है और किन डोनेशन में 100 परसेंट एग्जेम्पशन मिलता है। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। अगर आप Section 8 कंपनी बनाते हैं तो यहाँ पर आपके एनजीओ का एक लीगल स्टेटस मिलता है। कोई भी अगर जाकर ऑनलाइन सर्च करता है तो सारा डिटेल यहाँ पर दिखता है। और यहाँ पर अगर आप एनजीओ बनाते हैं, अगर आप कंपनीज एक्ट में रजिस्ट्रेशन कराते हैं यानी कि Section 8 कंपनी बनाते हैं, तो फिर यहाँ पर आपका जो लाइबिलिटी होता है वह लिमिटेड होता है। यानी कि कोई भी अगर आपके ऊपर आउटस्टैंडिंग डिमांड लगता है तो यहाँ पर जो भी एनजीओ रन कर रहे होंगे, जो भी डायरेक्टर होंगे, उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी सीज नहीं की जाएगी, बल्कि जो भी एनजीओ के नाम से प्रॉपर्टी होगा उसे ही सीज किया जाएगा। तो अगर आप एनजीओ बनाने की सोच रहे हैं तो आपको Section 8 कंपनी ज़रूर बनाना चाहिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है pritesh1584। आप हमें यहाँ फॉलो करें, मैसेज करें, और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।